Welcome back to my YouTube channel paper hacker. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Chemistry का यूनिट थर्ड, ठीक है, Chemistry का यूनिट थर्ड, जिसमें शॉर्ट आंसर क्वेश्चन की बात कर रहे हैं यहाँ पर। तो क्वेश्चन नंबर आपका 17 है, ठीक है, Chemistry और आपका B.Sc 2nd Semester के लिए, ठीक है, B.Sc 2nd Semester के लिए यूनिट नंबर थर्ड, जिसमें हम शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन पढ़ रहे हैं। यूनिट थर्ड के हमने लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन को डिस्कस कर लिया है। आज हम बात करेंगे शॉर्ट आंसर टाइप, ठीक है, जो कि आपका क्वेश्चन नंबर 17 है। कह रहा राइबोज तथा डीऑक्सीराइबोज का संरचना सूत्र बनाएँ, ठीक है। तो आपको क्या करना है, राइबोज और डीऑक्सीराइबोज के संरचना सूत्र बनाने हैं। आपको पता रहना चाहिए कि राइबोज, डीऑक्सीराइबोज में क्या होता है और ऑक्सीराइबोज में क्या होता है, ठीक है। तो डीऑक्सीराइबोज में यहाँ से आपका ऑक्सीजन जो है निकल जाता है, क्या होता है, इस संरचना से आपका ऑक्सीजन एक कम हो जाता है, ठीक है, तो वो हो जाता है आपका डीऑक्सीराइबोज, ठीक है। तो यहाँ पर आपके दो स्ट्रक्चर दे रखे हैं, एक आपका है राइबोज का, दूसरा क्या है डीऑक्सीराइबोज का, ठीक है। तो इसकी हम बात करें तो ये आपका किसका है, राइबोज का, क्या है आपका राइबोज, ठीक है। इन दोनों में थोड़ा सा ही अंतर होता है, ज्यादा अंतर जो है नहीं होता है, ठीक है। तो ये आपकी एक सीधी श्रृंखला है, कैसी है आपकी सीधी श्रृंखला, ठीक है। तो इसकी अगर हम बात करें तो इसमें क्या होगा, फर्स्ट कार्बन पे आपका क्या लगा रहा होगा, कार्बन डबल बॉन्ड ऑक्सीजन, और एक इससे क्या होगा हाइड्रोजन, ठीक है, कार्बन डबल बॉन्ड ऑक्सीजन और एक क्या होगा आपका हाइड्रोजन, ठीक है। इस तरह से जो है इसकी व्यवस्था होती है। बाकी सभी कार्बन से आपका क्या लगा रहता है, हाइड्रोजन और OH, ठीक है। एक तरफ आपका हाइड्रोजन होगा, दूसरी तरफ OH होगा, फिर हाइड्रोजन, फिर OH, हाइड्रोजन, OH, हाइड्रोजन, OH, ठीक है। तो इस तरह से आपके कुल मिला के छः कार्बन होते हैं, ठीक है। First carbon, second, third, fourth, fifth, ठीक है, फिफ्थ राइबोज, और ये पेंटोज शर्करा है आपकी, ठीक है। तो पांच ही जो है कार्बन होंगे, पेंटोज शर्करा, ठीक। तो इसमें आपके पांच कार्बन होंगे, जिनमें आपके एक तरफ क्या लगा रहेंगे हाइड्रोक्सिल ग्रुप, दूसरी तरफ क्या होगा आपका हाइड्रोजन होगा, ठीक है। फर्स्ट वाले कार्बन को आपको देखना है, ठीक है। अब ये आपकी क्या है, स्ट्रेट चेन फॉर्म है, ठीक है, एक सीधी श्रृंखला हम कह सकते हैं। जब इसकी हम रिंग फॉर्म बनाते हैं, क्या बनाते हैं, रिंग फॉर्म बनाते हैं, तो यहाँ देखना है कि सेकंड कार्बन पे भी आपका OH लगा है, थर्ड पे भी OH लगा है, फोर्थ पे भी OH और फिफ्थ कार्बन पे भी OH लगा हुआ है। मीन्स जो आपके सभी कार्बन, ठीक है, इस पे भी ऑक्सीजन लगा हुआ है, इस पे भी, इस पे भी, इस पे भी, यानी कि पांचों कार्बन पे आपका OH जो है लगा हुआ है, ठीक है। तो इसकी अगर हम रिंग फॉर्म बनाएं, ठीक है, कौन सी चक्रीय चक्रीय अगर हम इसकी संरचना बनाएं तो हमें क्या मिलेगा, ये क्या है आपका ऑक्सीजन है, ठीक है, क्या है आपका ऑक्सीजन। ये आपका फर्स्ट कार्बन है, ये आपका क्या है सेकंड कार्बन, ये आपका क्या है थर्ड कार्बन है, और यहाँ पर आपका क्या है फोर्थ कार्बन, ठीक है। तो ये आपका first carbon, second carbon, third carbon, fourth carbon. तो इस तरह से आपके जो है।
और आपका एक क्या है आपका ऊपर फिफ्थ कार्बन, ठीक है। तो इस तरह से आपके पांच कार्बन हैं, जिनमें हम क्या देख रहे हैं कि फर्स्ट कार्बन पे भी आपका OH लगा हुआ है, सेकंड कार्बन पे भी, थर्ड कार्बन पे भी और फोर्थ वाले कार्बन पे भी आपका क्या लगा हुआ है, OH ग्रुप लगा हुआ है, ठीक है। ये इधर आपका जहाँ OH था इसका आपका क्या निकल गया है, हाइड्रोजन जो है निकल गया है, ठीक है। और क्या बन गया, इनके बीच में जो है बॉन्डिंग बन गई, ठीक है, फर्स्ट और आपका फोर्थ कार्बन के बीच में, ठीक है, फर्स्ट और फोर्थ कार्बन के बीच में, इन दोनों कार्बन के बीच में, ठीक है, ऑक्सीजन आपका यहाँ पर आ गया, ठीक है, एक रिंग बन गई जिसे ऑक्साइड रिंग कहते हैं। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि सभी के साथ में क्या है आपका ऑक्सीजन सेकंड कार्बन पे भी है, थर्ड कार्बन पे भी है, ठीक है, और फोर्थ कार्बन के बीच में भी आपका ऑक्सीजन जो है पाया गया। इसी तरह से अगर हम डीऑक्सीराइबोज की बात करें तो डीऑक्सीराइबोज में क्या होता है, जो आपका सेकंड कार्बन होता है, ठीक है, कौन सा कार्बन होता है, सेकंड कार्बन होता है, वहां से आपका ऑक्सीजन जो है निकल जाता है, ठीक है, क्या हो जाता है, ऑक्सीजन निकल जाता है। ये आपकी स्ट्रेट चेन फॉर्म है, या हम कह सकते हैं कि सीधी श्रृंखला है किसकी, राइबोज, डीऑक्सीराइबोज की, ठीक है। अब क्या है आपका टू डीऑक्सीराइबोज, यानी कि टू इसीलिए लगा दिया कि जो आपका दूसरा कार्बन है, कौन सा, सेकंड कार्बन का ऑक्सीजन यहाँ से निकल गया है, ठीक है। तो भाई फर्स्ट कार्बन पे तो आपका सेम रहेगा जैसा लिखा था हमने सी डबल ओ एच, ठीक है, बाकी आपका second carbon, third, fourth, fifth. अब देखो सेकंड कार्बन वाला जो आपका OH हुआ करता था, यहाँ पर क्या हुआ करता था, OH हुआ करता था, उसका क्या चला गया अभी यहाँ से ऑक्सीजन जो है रिमूव हो गया है। ऑक्सीजन का हटना ही क्या कहलाता है, डी ऑक्सीजनेट कहलाता है, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा इसका डी ऑक्सीजनेशन, यानी कि जो फॉर्म बनेगी वो कैसी हो जाएगी, डी ऑक्सी राइबोज हो जाएगा, ठीक है। तो चक्रीय फॉर्म की अगर हम इसकी बात कर लें, ठीक है, तो बाकी सभी आपकी जो है पूरी संरचना सेम रहेगी, ठीक है, पूरी संरचना आपकी सेम रहेगी, ठीक है, राइबोज की तरह। इसमें क्या होगा, मोस्टली जो आपका सेकंड कार्बन है, कौन सा आपका सेकंड कार्बन है, जिसपे आपका राइबोज में हमने देखा था कि इसके नीचे OH लगा रहता था, लेकिन यहाँ पर क्या है आपका, यहाँ पर आपका OH ऑक्सीजन हट गया है, केवल क्या है आपका हाइड्रोजन है। सेकंड कार्बन पे क्या है आपका केवल हाइड्रोजन है, ठीक है। तो इसी ऑक्सीजन के निकल जाने को क्या कहते हैं, डीऑक्सीजनेशन कहते हैं, यानी कि ऑक्सीजन निकल गया। तो फॉर्म जो हमें मिलती है वो कौन सी मिलेगी, डीऑक्सीराइबोज, ठीक है, क्या मिलेगा, डीऑक्सीराइबोज। आगे उसने स्थिति लिख दी है, यानी कि दो कार्बन से ऑक्सीजन हटेगा, ठीक है। तो टू डीऑक्सीराइबोज जो है ये श्रृंख, ये बन जाएगा आपका संरचना सूत्र किसका, राइबोज और डीऑक्सीराइबोज का, ठीक है। राइबोज में आपके यहाँ पर OH लगा रहेगा, डीऑक्सीराइबोज में OH जो है नहीं, ऑक्सीजन नहीं होगा, केवल हाइड्रोजन होगा, ठीक है। तो ये तो था आपका राइबोज और डीऑक्सीराइबोज की संरचना। केवल शॉर्ट में आपको केवल ये स्ट्रक्चर ही बना देने हैं, ठीक है। उम्मीद करते हैं समझ में आया होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, बने रहिए हमारे साथ, तब तक के लिए थैंक्स, बाय बाय।